Hello and welcome back Saraswati Gyan और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं preamble of the constitution. So video को जो है लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और इसमें जो है हम पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। अगर आप upsc, PSC and other सिविल सेवा एग्जाम, CDS की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो जो है पॉलिटी से संबंधित है और आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमारी जो preamble of the constitution का जो कॉन्सेप्ट है वो किस देश से लिया गया है, है ना। तो ये जो है हमारे अमेरिका से लिया गया है, यूएसए, और जो हमारे प्रस्तावना की भाषा है और वो हमारे ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, ठीक है। तो हमने ये समझ लिया कि हमारी ये जो दो चीज़ें हुई हैं ये हमेशा याद रखना है कि यूएसए से हमने जो है ये कॉन्सेप्ट लिया है प्रस्तावना का, जबकि भाषा जो है इसमें भाषा का किस प्रकार की भाषा का प्रयोग किया गया है ये हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है। तो ये हमारी इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी करते जाएंगे जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं पेपर के हिसाब से, तो उनको आप लिखते चलिएगा, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करेंगे जो हमारा जो संविधान की जो आत्मा कहते हैं वो है प्रस्तावना, तो इसको आत्मा भी कहते हैं, ठीक है। कई लोगों ने जो है इसको परिचय पत्र कहा है, जैसे कि हमारे प्रख्यात न्यायविद व संवैधानिक विशेष विशेषज्ञ थे पालकीवाला जी, इन्होंने जो है प्रस्तावना को जो है संविधान का परिचय पत्र भी कहा है। अब इसके बाद नेक्स्ट हम जो है थर्ड अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में हम जान लेते हैं। तो हमारे जो प्रस्तावना है इसमें मात्र एक बार ही सिर्फ अमेंडमेंट किया गया है, वो भी बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। इसमें जो क्या अमेंडमेंट किया गया है, ये अमेंडमेंट है इसमें सिर्फ तीन वर्ड जो है जोड़े गए थे, मतलब कि समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जो है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए हैं, ठीक है। अब ये बात हमारी इंपॉर्टेंट हो गई है, ठीक है। अब इसके साथ साथ हमें ये भी याद रखना है कि हमारी जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय जो हमारी प्रस्तावना में देखने के लिए मिलते हैं, ये हमें जो है रूसी क्रांति से हमने लिए हुए हैं। तो ये भी हमारा एक नया कॉन्सेप्ट हो गया, इसको भी हमें याद रखना है, ठीक है। इसके साथ साथ एक और फ्रांस की क्रांति से भी तीन शब्द लिए गए हैं, जैसे कि स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। ये तीन वर्ड जो हैं हमने फ्रांस की क्रांति से लिए हैं और सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जो है हमने रूसी क्रांति से लिए हैं। और हमने बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कौन कौन वर्डों को जोड़ा हुआ है, तो समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को जो है हमने तीन वर्डों को जोड़ा है। तो ये भी आपसे कभी-कभी पूछा जा सकता है। अब इसके साथ साथ आपने अगर प्रस्तावना पढ़ी है, ठीक है, तो सबसे पहली बात तो आपको प्रस्तावना जो है पूरी कंठस्थ याद होनी चाहिए। अगर आप सिविल सेवा एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लगभग पूरी याद ही होनी चाहिए। इसके साथ साथ आपको ये दिनांक याद होनी चाहिए कि इसमें दिनांक किस दिनांक का यूज़ किया गया है, मतलब कि 26 नवंबर उन्नीस उन्नीस सौ उनचास का जो है इसमें हमें देखने को मिला है, तो इस दिनांक को हमें याद रखना होगा। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करते हैं हमारे संविधान की आत्मा। विभिन्न जो है लोगों ने जो है इसे प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा है, लेकिन डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे हमारे संविधान के बनाने वाले बोल सकते हैं और जिन्होंने संविधान का हमारे रचनाकार बोल सकते हैं, ये जो है इनका मानना है जो हमारा मूल अधिकार 32 है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इनके अनुसार जो है संविधान की आत्मा इन्होंने क्या कहा है, इस 32 आर्टिकल 32 यानी कि मूल अधिकार संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। तो ये हमारे जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं प्रस्तावना से संबंधित। इसके अलावा भी कुछ चीज़ हम बात कर सकते हैं, जैसे कि हमारा एक बेरुबाड़ी संघ मामला है 1960 में जो हुआ था, इसमें जो है ये आपको याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसी संविधान का भाग नहीं माना था, प्रस्तावना को जो है संविधान का भाग नहीं माना था। जबकि इसके बाद एक और जो मामला आया, केशवानंद भारती मामला आया, इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है अपने संविधान का जो है एक अभिन्न भाग बताया, मतलब कि जो है सुप्रीम कोर्ट ने ही, उच्चतम न्यायालय ने ही अपने जो है निर्णय को जो है बदल दिया था। कब बदल दिया था? तो केशवानंद भारती के मामले में जो है बदल दिया था। अब क्या हमारी प्रस्तावना में जो है परिवर्तन किया जा सकता है? तो बिल्कुल परिवर्तन किया जा सकता है। जैसे कि आपने देखा कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है हमारी प्रस्तावना में अमेंडमेंट किया गया, लेकिन इसमें जो अमेंडमेंट है इसकी मूल संरचना, इसकी मूल संरचना में जो है कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। आपने जैसे कि देखा होगा, पढ़ा भी होगा कि आर्टिकल 368 के तहत जो है संविधान संशोधन किए जाते हैं, तो इसके तहत भी जो है हमारी प्रस्तावना में अमेंडमेंट नहीं किए जाते। और मूल संविधान क्या कहीं पे बताया हुआ है कि हमारा संविधान ये मूल संरचना है हमारे संविधान की, तो ये भी हमारे यहाँ पे किसी चीज़ में ऐसा लिखा नहीं हुआ है कि हमारे संविधान की जो मूल संरचना ये यही है। तो ये उच्चतम न्यायालय जो है समय समय पर जो है उसकी मूल संरचना को बताती है कि ये मूल संरचना में शामिल है। तो I think आपको संविधान की प्रस्तावना से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवालों के बारे में पता चला होगा और मैं आशा करता हूँ कि आपको जो है प्रस्तावना से संबंधित सभी चीज़ों को अच्छे से पता चल गया होगा। और, और मेरा विचार है कि आपको जो है पूरी ए, हमारी जो प्रस्तावना है उसको आपको कंठस्थ वर्ड टू वर्ड याद ही होनी चाहिए। अगर आप सिविल सेवा की तैयारी बिल्कुल अच्छे मन से, बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर होके करना चाहते हैं तो। तो तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि हम इस तरह की वीडियो लाते रहते हैं। जय हिंद दोस्तों।